आज का जो लाइव है वो कई मुद्दों पे हम चर्चा करने के लिए आए हैं, कई प्रकार के मुद्दे हैं। बिल्कुल बिल्कुल रेट का भी क्लियर करेंगे। कई भर, कई बातें हैं, कई भर्तियाँ हैं जो पेंडिंग पड़ी है। बिल्कुल मैं स्वस्थ हूँ अब, दोनों रिपोर्ट नेगेटिव आई है, पहले वाली भी और कल जो और आई है उस पर भी। और आप सभी का जो प्यार स्नेह जो मिल रहा है उससे और भी तरोताज़ा हो जाता हूँ। लेकिन आज जो चर्चा कर रहा हूँ वो कई बात पे कर रहा हूँ, साथ में युवाओं से संवाद भी करने की कोशिश करूँगा कि जितने भी युवा, बिल्कुल S I T G T दो हज़ार बारह, आपके सभी के कमेंट्स वगैरह देख रहा हूँ जब तक युवा जुड़ जाते हैं। और दूसरी बात, लगभग तिहत्तर सौ तिरपन पद है, उन लोगों की सूची जारी हो रही है और सभी चयनित अभ्यर्थियों को मेरे राजस्थान रोजगार महासंघ की तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं। दूसरी बात ये है कि आप लोगों को पता है एक परिस्थितियां गुजर रहे हैं हम कोविड जैसी से। बहुत सारे मित्र ऐसे भी हैं जिन्होंने कोविड को मात दी है। अभी फार्म हाउस पे बैठा हूँ, छत पे मैं, तो मैं आप लोगों से कुछ अपील करने के लिए एक लाइव के माध्यम से एक अपील करना चाह रहा हूँ कि जिन युवा साथियों ने कोविड में तब तक जुड़ रहे हैं तब तक एक अपील कर रहा हूँ, जितने युवा साथी हैं वो जुड़े ज़्यादा से ज़्यादा। जिन युवा साथियों ने कोविड में कोविड को मात दी है तो उनकी जो रक्त प्लाज्मा है वो अपना ज़रूर दान करे। इस समय देश को आपके प्लाज्मा की ज़रूरत है। बहुत सारे ऐसे युवा साथी हैं कि जिनके रक्त की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। तो आप लोगों से अपील इस लाइव के माध्यम से मैं इस प्रकार कर रहा हूं कि आप अब ये प्लाज्मा बाद में काम नहीं आना है मित्रों, अभी किसी की जान बचा सकता है। आप रक्त प्लाज्मा जरूर दान करें। एक हर जगह ऑक्सीजन की कमी पड़ रही है, अपने को लगता है कि किसी को पड़ रही है, अपने परिवार में तो नहीं है, इस प्रकार की मानसिकता अपने माइंड में रहती है। दोस्तों आपको कहीं भी कोई भी व्यक्ति ऑक्सीजन की डिमांड कराए तो उसकी पोस्ट वगैरह शेयर जरूर करे, ताकि क्या पता आपका कोई परिचित उनकी मदद कर दे। आपको लगता है मैं तो कर नहीं सकता, तो आप कम से कम फेसबुक माध्यम से इन चीज़ों को ज़रूर लोगों का सहयोग करें। ये आप लोगों के लिए अति आवश्यक है। कल को आपको भी आवश्यकता पड़ जाए, कल को आपके लिए भी ये प्रभावी कदम हो। तो दोस्तों किसी का पता नहीं चला, कोविड ज़रूर चल रहा है, लेकिन इस बात को समझे। अब सबसे बड़ी बात, REET के बारे में पूछ रहे हैं, 2016 वरिष्ठ अध्यापक भर्ती के बारे में पूछ रहे हैं, 2016 एसएलपी के बारे में पूछ रहे हैं, इन सब चर्चों पे मैं आप लोगों से चर्चा कर रहा हूँ। जैसे आप लोगों को पता है कि हमारे प्रदेश के शिक्षा मंत्री श्री गोविंद सिंह जी डोटासरा जी कोविड पॉजिटिव हो गए थे। कल भी मेरी चर्चा हुई थी इन्हीं मुद्दों पे, वो अब उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आ चुकी है, वो थोड़े सुधार हो रहे हैं, वो थोड़े स्वस्थ भी हो रहे हैं, थोड़ा समय लगेगा। उन्होंने ये बात मुझे क्लियर कही थी कि 2018 वरिष्ठ अध्यापक भर्ती परीक्षा की जो पिकअप सूची के बारे में जो युवा साथी बार बार मुझे कॉल मैसेज कर रहे हैं, दोस्तों मैं करवाऊंगा। ये लॉकडाउन हटते ही सबसे पहले प्रमुखता से आपका काम होगा। और कई लोगों ने ये जो उपचुनावों में कार्य किया था, बार बार ये बोला था कि क्या सरकार कर रही है, नहीं कर रही, तो जो हमने सरकार को अवगत कराई थी जो बातें 2016 की एसएलपी वापस लेनी, 2016 की गणित विज्ञान की सूची आनी, तो ये चीज़ें क्लियर होगी दोस्तों। इसके लिए हम पूरा प्रयासरत है। कल भी उनको अवगत कराया था। हालांकि परिस्थितियां कुछ ऐसी है जिनके माध्यम से अगर अपन बोले तो थोड़ा सा ओड लगता है, लेकिन फिर भी मैंने बातों बातों में ये बातें रखने की कोशिश की है। उन्होंने उन बातों पे सकारात्मक जवाब दिया था चौदह परसेंट वाली सीटों के लिए। और उसी के संदर्भ में कुछ युवा साथियों ने आज ट्विटर पे ट्वीट भी किया था, get well soon Dotasra ji, first grade वाले चौदह परसेंट वाले। तो वो इमेज जाती है, वो बात भी जाती है, उन तक पहुंचती है कि हाँ युवा मुझे मेरे लिए चाहत कर रहा है। तो आप अब सबसे बड़ी, हाँ REET कब होगी ये मेरे संज्ञान में है, आप बार बार पूछ रहे हैं कि REET का क्या होगा, REET की भर्ती पे क्या रहेगा। तो दोस्तों आपको मैं पहले भी अवगत कराया था और आज भी अवगत करा रहा हूं लाइव के माध्यम से। REET की शिक्षक, REET की जो भर्ती थी वो हमारे फर्स्ट ग्रेड के आंदोलन की देन थी। कोशिश की, भर्तियां नहीं आई, हमने उस पर भी वाद रखा, विवाद किया, आगे बढ़ने की कोशिश की, बात को और भी ज़्यादा आगे बढ़ाने की कोशिश की। लेकिन अब जब फाइनल बात हुई है, ईडब्ल्यूएस को आरक-, आरक्षण की वजह से सीट डेट आगे चली गई। अब दोस्तों 20 जून जो डेट मुकर्रर की गई थी, ठीक इसलिए बोल रहा हूं कि इन परिस्थितियों में, पहले भी बोला था लाइव में, पीछे वाला लाइव जो कुछ टेक्निकल इश्यू की वजह से डिलीट हो गया था, कुछ फेसबुक में सुधार किया जा रहा था तो उनके द्वारा डिलीट हो गया था, लेकिन आज भी मैं आपको क्लियर कर रहा हूं, उस दिन भी क्लियर किया था, REET एग्जाम इन परिस्थितियों में होनी मुश्किल है। दोस्तों नीट का जो एग्जाम है जिनमें पाँच छः लाख फॉर्म भरे जाते हैं पूरे भारत भर में, वो चार महीने आगे चला गया। राजस्थान का कल जेई का जो एग्जाम था वो आगे चला गया, जो मई में होना था।
सॉरी जून में होना था। <coughs> मई की सारी भर्तियाँ, सारी परीक्षाएँ सब कुछ आगे चली गई। तो जहाँ तक सरकार की जो मंशा है, उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं है इस मैटर में कि हाँ एग्ज़ाम समय पे वगैरह, क्योंकि उनका इस समय जो ध्यान है वो कोविड मैनेजमेंट में है। हालाँकि बेरोजगारों के लिए ये अलग बात है, लेकिन इस इस मुद्दे पे अगर अपन बात करें तो अपन भी किस मुँह से बात करें वो बात है। REET आगे जाएगी, ये कंफर्म है, कितना आगे जाएगी वो जल्द आपको अवगत करा दिया जाएगा। हमारी पूरी कोशिश रहेगी समय पे करवाई जाए। अब कई लोग ये कह रहे हैं कि हम तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे थे और कर रहे थे। कई लोग ये कह रहे थे कि REET लेवल फ़र्स्ट की तैयारी कर लें क्या। दोस्तों अब तो टाइम मिल रहा है आपको, आप आप बहाना ना करें, कोर्ट का कोर्ट से भी विजित होंगे, कोर्ट से भी विजित होंगे, आप चिंता ना करें। जिस प्रकार की मैं रणनीति के साथ काम कर रहा हूं और पूरी रणनीति के साथ सक्सेस भी होंगे। कई लोग इधर उधर की बातें करके गुमराह करने की कोशिश भी करते हैं, करने दो, उन पप्पों को, उन पप्पों से कोई गुमराह होगा भी नहीं। स्कूल, कई लोग ये पूछ रहे थे क्या नाम, स्कूल व्याख्याता भर्ती नहीं आएगी, नहीं आएगी, कब आएगी? तो दोस्तों इसके संदर्भ में भी मैंने जोर दे के बोला है, और जैसे ही परिस्थितियां अनुकूल होती है मैं सबसे पहले आपकी भर्तियों को पूरा कराने की कोशिश पूरी करूंगा, शिक्षा विभाग की हो चाहे अन्य विभाग की हो। पंचायती राज एलडीसी 2013 के युवा साथी बार बार पूछ रहे थे क्या हुआ, कैसे होगा। तो दोस्तों पंचायती राज एलडीसी के लिए चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े मैं तैयार रहूंगा। आपकी भर्तियां जो आप इतने साल से पेंडिंग बैठे थे, परेशान हो रहे थे आठ आठ साल से, और आज ही परेशान हो रहे हैं, तो वो भी आप इस बात को समझे, कोशिश करेंगे सफलता मिलेगी। सरकार मना नहीं कर रही है तो यस भी नहीं कर रही है। सीएचओ का परिणाम आज शाम तक हो जाएगा, लेट तक या कल तक हो जाएगा। आज का ही बोला था हमें लास्ट में, और देखते हैं। दूसरी बात, <coughs> वैधता को लेकर बार बार सवाल कर रहे हैं। वैधता कोई बड़ी बात नहीं है। न्यायालय वैधता में अगर वैधता को एक साल का एक्सटेंशन दे दे और दे दे तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। वो न्यायालय में है मामला और न्यायालय इस मामले को देख रहा है, तो अपन इस पे नो कमेंट रहेंगे जब तक न्यायालय इस पे अपने विचार ना रख दे। दोस्तों जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आने आने वाले पांच दिन बाद, चार दिन बाद ईद का त्यौहार है।
बहुत सारे मुस्लिम युवा साथी मेरे से भी जुड़े हैं, उनसे मैं अपील करूँगा इस साल आप ईद के लिए कोई शॉपिंग ना करें, कपड़े ना खरीदें, उन रुपए का यूज आप ऐसी जगह दें जो ज़रूरतमंद है इस कोविड की परिस्थितियों में। आपके लिए वही तब ईद होगी जब बाजार में आज कपड़ों से ज़्यादा कफन बिक रही है, लेकिन कफन ना बिकने की बजाय कपड़े बिकेंगे तब ईद होगी, कफन ज़्यादा बिक रही है। तो आप इस बात को समझें और घर पे रह के ही इस लॉकडाउन का भी पालना करें। देखो व्याख्याता भर्ती में देखो 2018 के त्याग पत्रित वाले जो युवा साथी है, देखो मैंने कह दिया आपको क्लियर कर देता हूं, एक पिकअप लिस्ट आ जाएगी अभी, जैसे लॉकडाउन खत्म होगा उसके पश्चात पिकअप लिस्ट आ जाएगी। उस दिन मैंने बात रखी थी, अगले दिन मीटिंग हुई थी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी जी भी आई थी और जो सौरभ स्वामी जी थे निदेशक जी वो भी थे। डोटासरा जी ने मीटिंग की, मीटिंग करने के बाद में डोटासरा जी ने मीटिंग करने के बाद में भी मुझे ये बात क्लियर कही थी उन्होंने कि हाँ कि आ जाएगी ये, अब आ जाएगी, लेट आ जाएगी, पाँच दस दिन बाद आ जाएगी, ये लॉकडाउन खत्म हो जाएगा आ जाएगी। लेकिन जो त्यागपत्रित के लिए जो यूज लड़के सोच रहे हैं कि त्यागपत्रित जो वाले जो युवा छोड़ चुके हैं, जो डीओपी का सर्कुलर है राजस्थान में, उसके अकॉर्डिंग इतना आसान नहीं है ये। हमें ये लड़ाई लड़नी पड़ेगी, लंबी लड़ाई होगी, सरकार पे भी दबाव बनाना पड़ेगा। हमारे सहयोगी इसमें कार्य कर रहे हैं, हम भी इसमें कार्य करेंगे, चाहे हमें न्यायालय के माध्यम से ही हो या सरकार के माध्यम से हो। मैं पूरी कोशिश करूंगा ये बात रखने की भी। आप एकजुट होकर सही तरीके से काम करेंगे, जैसे ही ये लॉकडाउन हटता है हम पूरे इसको प्रेशर के साथ काम करेंगे। 2018 के जितने भी युवा एडिशनल के बारे में जो युवा साथी बार बार पूछ रहे हैं, एडिशनल वाला एक बार मुद्दा गौन हो चुका है। रीजन ये है कि एडिशनल वाले मुद्दे पे एसएलपी जो सरकार रखना चाह रही थी एडिशनल पे, अभी कोविड की वजह से सारा मामला पेंडिंग हो चुका है, विभाग सारे बंद पड़े हैं, आप लोगों को पता है। हाँ, एक और पूछा गया है सवाल कि REET के पद बढ़ रहे हैं क्या? दोस्तों REET के अभी कोई पद नहीं बढ़ रहे हैं, ये भी मैं चर्चा कर चुका हूं। लेकिन हम मांग करेंगे कि जब तक वैकेंसी नहीं हो रही है, दो दो साल पुरानी वैकेंसी आए तो उनके पद बढ़ने चाहिए। इकतीस हजार से बत्तीस हजार की बात आई थी, लेकिन हम चाहते हैं कि पचास हजार प्लस पद आए ताकि युवाओं को फायदा हो और सभी वर्ग में इसका बेनिफिट मिले, सभी वर्गों को। और हम पूरी कोशिश करेंगे दोस्तों।
2016 सेकंड ग्रेड। दोस्तों, कॉल नहीं कर पाया, आप लोगों को अवगत नहीं करा पाया, क्योंकि पहले चर्चा नहीं हुई थी, क्योंकि मैं थोती बातें कभी नहीं करता। 2016 सेकंड ग्रेड आपका मामला बंद कर दिया गया था शिक्षा निदेशालय के द्वारा। उसके बाद में वो फ़ाइल बंद होके यहाँ पे कार्मिक विभाग में बंद हो चुकी है, सब कुछ क्लोज हो चुका था। अब ओपन होगी, आपकी एक और वरीयता सूची आएगी। विश्वास आप लोगों ने किया था, विश्वास पे मैं खरा उतरूँगा। जल्दी आप लोगों को ये कोविड की परिस्थितियाँ जैसे खत्म होती है, चाहे मुझे कुछ भी करना पड़े, मेरी टीम को कुछ भी करना पड़े, आपके हक के लिए मैं तैयार रहूँगा और खड़ा हो रहूँगा और कार्य करके दिखवाऊंगा। आप निश्चिंत रहे। इसके बारे में मैंने जानबूझ के अवगत नहीं कराया क्योंकि मैं इसमें काम कर रहा था। जब मुझे पूरी कंफर्म हुई है इन चीज़ों पे कि हाँ ये चीज़ें निकल सकती है, पॉसिबिलिटी है, तब आप लोगों के बीच में आया हूं और उसके लिए एडी चोटी का जोड़ लगाऊंगा। REET एग्जाम आगे जा सकती है मित्रों, पूरे पूरे चांस है, मैं पहले भी बोल चुका हूं। हाँ, एक और राजस्थान रोजगार महासंघ अपनी कार्यकारिणी का गठन कर रहा है। पूरे प्रदेश में उन युवा को जोड़ रहा है जो युवा के लिए लड़ सकता है। बहुत सारे लगभग साढ़े छह सौ से अधिक मैसेज आए हैं मेरे पास कार्यकारिणी में जुड़ने के लिए। आप सभी लोगों को मेरी टीम के द्वारा कॉल किया जा रहा है, कईयों को आ जाएगा। सभी की जो भी है प्रक्रिया वो मैं कोशिश कर रहा हूं, लेकिन फिर भी मेरे पास बहुत सारे ऐसे कॉल आ रहे हैं कि सर हम उस समय मैसेज नहीं कर पाए, तो कुछ समय और दीजिए, तो हम उस कुछ समय और भी देंगे। कुछ बड़े चेहरे भी जो युवा के लिए पहले भी लड़े हैं वो भी राजस्थान रोजगार महासंघ की प्रदेश कार्यकारिणी में भी शामिल हो रहे हैं। कुछ चेहरे प्रदेश में आ रहे हैं, कुछ जिले में लगभग कार्यकारिणी चेंज हो रही है। और जो बड़े चेहरे थे, बिल्कुल रमेश जी मन कर गया, आज काफ़ी युवाओं के कॉल आ रहे थे और अच्छा लगा था। आज प्लाज जो हमने कोशिश की थी सोशल मीडिया के माध्यम से प्लाज्मा के लिए और ऑक्सीजन के लिए, पांच परिवारों को अपनी पोस्ट से फ़ायदा हुआ। क्या पता उनकी सेहत में सुधार हो रहा है नहीं हो रहा, वो अभी उस पर अपन लेंगे, लेकिन उनको ऑक्सीजन समय पे मिली और एक को प्लाज्मा मिला, तो बहुत अच्छा फील हुआ। तो मन किया कि आप लोगों को भी मैं इस बात से प्रेरित करूं कि किसी भी प्रकार से कोई भी व्यक्ति अगर पोस्ट डालता है, अपने सामने पोस्ट आती है रिक्वायरमेंट की, तो आप उसको अगर ट्विटर के माध्यम से देखते हैं तो ट्वीट को रीट्वीट कर दिए, और अगर फेसबुक पे इन पे देखते हैं तो शेयर कर दे। क्या पता आपका कोई जानकार उनकी व्यवस्था कर दे, आप ना कर पाए। तो इस बात को समझिए, ये कोरोना हारेगा, देश जीतेगा, हम सब एकजुट होकर काम करेंगे।
बड़े भाई साहब डॉक्टर दीपेंद्र शर्मा भी इस मैटर को, को कोरोना वॉरियर्स के रूप में कार्य कर रहे हैं जयपुर में रह के तो उनकी टीम भी बहुत शानदार है। REET 2018 बिल्कुल मित्रों, अभी मामला थोड़ा लंबा चला गया है, सुनवाई होगी, लेकिन मैं पहले भी जो बात कही थी उसी पे खड़ा हूँ। आप थोड़ा वेट करें, किसी को हम बाहर नहीं होने देंगे, कुछ ऐसी प्रक्रिया अपना रहे हैं। हम चाहते हैं कि जो पोस्टें और भी पड़ी है, जिन पे जानकारियाँ नहीं थी आप लोगों को, उसके लिए मैं आंकड़ा जुटा रहा हूँ, आप भी जुटाए और ज़्यादा से ज़्यादा पदों पे आप लोगों को नियुक्तियाँ मिले। लेकिन रीसफल होगा दोस्तों, ये जो बार बार पूछ रहे हैं रीसफल होगा नहीं होगा, तो रीसफल होगा, बिल्कुल अवश्य रीसफल होगा। एल डी सी छत्तीस सौ पे ग्रेड अभी थोड़ा समय लगेगा दोस्तों, अभी इस मैटर में कोई भी पॉजिटिव नहीं है। न्यू फ़र्स्ट ग्रेड पे बोल चुका हूँ, टीजीटी 2012 के बारे में बहुत बार कमेंट देखा है। देखो दोस्तों, आप एक बार ये जैसे मैटर आउट हो, ये लॉकडाउन ख़त्म होता है, एक बार आप मिले, कोशिश करता हूँ पूरा मैटर को लेके मंत्री जी के सामने रिक्वेस्ट करने की और इस बात को रखने की पूरी कोशिश करूँगा। 2016 की गणित विज्ञान है और अंग्रेजी की, इन दोनों को प्राथमिकता से, हालाँकि दोनों मैटर अलग अलग है, कई लोगों को पता नहीं है, उन लोगों को लगता है कि 2016 का इंग्लिश का हो गया तो साइंस मैथ का हो गया, वो अलग बात है कि सरकार इस बात में पॉजिटिव हो जाएगी, लेकिन मैटर अलग अलग है, उसमें वेटिंग का है, इसमें वेटिंग प्लस रीसफल दोनों होगा, क्योंकि सरकार को भी पता है किस प्रकार का कार्य करना है। REET आगे जाएगी दोस्त। ये जो पिन करके जो नंबर डाला हुआ है, ये टेलीग्राम का लिंक है राजस्थान रोजगार महासंघ का, जितने भी युवा साथी जो जुड़ना चाहते हैं वो जुड़ सकते हैं इस पे। REET कब होगी? REET अभी आगे जाएगी दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोग जुड़े लाइव के माध्यम से।